ओम नमः शिवाय। sudha bhardwaj आपका स्वागत करती है। आज मैं आपको देवउठनी एकादशी, देवउठनी ग्यारस, देव उत्थान या प्रबोधिनी एकादशी के बारे में बताऊँगी कि इस दिन कैसे इसका आ, कैसे इसको आ, इसको गेरू से बनाना चाहिए, कैसे इसको एकादशी के दिन हमें क्या क्या करना चाहिए, क्या क्या शुभ कार्य इसके पश्चात होते हैं, वो सब आपको बताऊँगी। तो आरंभ करते हैं। दीपावली के पश्चात कार्तिक शुक्ला एकादशी को देव उत्थान या फिर देव उठनी होती है। इस दिन सारे घर को लिपा पोता जाता है, साफ किया जाता है। आँगन को खड़गे मिट्टी या फिर गेरू से उसको काटना चाहिए, मांडना चाहिए। आँगन के बीचों बीच या फिर एक ओखली में गेरू से चित्र बना करके पूरी, पकवान, मिष्ठान, बेर, सिंघाड़े या फिर कोई भी ऋतु फल और गन्ना एक स्थान पर रख करके उसको टोकरी से या फिर परात से उसको ढक दिया जाता है। सब कुछ बना करके उसके ऊपर एक परात ढक दी जाती है और उसके अंदर एक दिया भी जलाया जाता है, शुद्ध देसी घी का दिया भी जलाया जाता है। रात्रि में परिवार के सभी सदस्य, बालक, महिलाएँ, बच्चे, बड़े बुजुर्ग जो भी हैं, वो देवताओं को भगवान विष्णु सहित हम देवताओं की विष्णु सहित उनकी पूजा करते हैं, भजन कीर्तन भी करेंगे और इसके साथ ही शंख घड़ियाल बजाकर या फिर थाली बजाकर इस प्रकार से कहेंगे, उठो देओ, बैठो देओ, आंगुरिया चटकाओ देओ। यह एकादशी देव प्रबोधिनी एकादशी के नाम से भी जानी जाती है, जैसे मैंने आपको बताया। आषाढ़ शुक्ला एकादशी की तिथि को देव शयन करते हैं, अर्थात सोने के लिए चले जाते हैं और इस कार्तिक शुक्ला एकादशी के दिन देव उठ जाते हैं, उनका उठने का समय होता है, इसलिए इस एकादशी को देव उत्थानी या फिर देव उठनी एकादशी कहा जाता है। देवशयनी एकादशी के बाद से कोई भी शुभ कार्य नहीं किए जाते हैं। कार्तिक शुक्ल एकादशी को देव शयन त्याग कर उठ जाते हैं, इसलिए इस एकादशी को देवोत्थान या देवस्थान एकादशी कहा जाता है। इस एकादशी से ही सभी शुभ कार्य आरंभ हो जाते हैं। विवाह, उपनयन आदि कार्य इस एकादशी के बाद से प्रारंभ हो जाते हैं।